Hello students, I am doctor Vinod Kamble. इस वीडियो के अंदर हम लोग पहली इकोनॉमिक एक्टिविटी देखने वाले हैं जो है बिजनेस। Now business के बारे में हम लोग यहाँ पे बिजनेस का Meaning क्या है और उसके फीचर्स क्या है वो हम लोग देखने वाले हैं। ओके, now business क्या है तो बिजनेस एक ऑर्गेनाइज्ड एक्टिविटी है। Now organised activity मतलब क्या है, ये एक सिस्टमेटिक एक्टिविटी है जहाँ पे क्या होता है कि जो बिजनेसमैन होता है वो पहले सोचता है कि हमको कौन सा बिजनेस करना चाहिए, फिर वो प्रोडक्ट को बनाता है, उसको पैक करता है, उसकी प्राइस डिसाइड करता है, उसको प्रमोट करता है, उसको फिर मार्केट में लाता है और बेचता है। तो ये सब चीजें क्या हो रही है, सिस्टमेटिकली हो रही है। इसके लिए बिजनेस को हम लोग ऑर्गेनाइज एक्टिविटी बोलते हैं। नाउ दूसरा बिजनेस जो है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी। इकोनॉमिक एक्टिविटी क्यों है? Because जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये बिजनेस जो होता है वो हम लोग पैसा कमाने के लिए करते हैं। Okay, we undertake business activity to earn money, और इसके वजह से जहां पे पैसा इन्वॉल्व होता है उसको हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलते हैं। तो एक मैंने आपको बताया कि बिजनेस एक ऑर्गेनाइज एक्टिविटी है और दूसरा मैंने आपको बताया कि बिजनेस एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। ऑर्गेनाइज इसके लिए because ये सिस्टमेटिक है, इसमें बहुत सारी एक्टिविटीज करनी पड़ती है, और ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है because यहाँ पे पैसा कमाना जो होता है वो बिजनेसमैन का एम होता है। दूसरी चीज, बिजनेस के अंदर एक्सचेंज होता है। Now what is exchange? Exchange means buying and selling. एक सेल करने वाला होता है, एक बाय करने वाला होता है। ओके, तो वो एक्सचेंज का मतलब ही होता है बाइंग एंड सेलिंग करना। अभी किसका बाइंग एंड सेलिंग होता है? तो गुड्स एंड सर्विसेज का। Now goods क्या होते हैं? कोई भी टेंजिबल चीज। Now tangible मतलब ये शब्द का मतलब हमेशा याद रखना, जिसको हम लोग देख सकते हैं, जिसको हम लोग टच कर सकते हैं, उसको हम लोग टेंजिबल बोलते हैं। जैसे आपका कंप्यूटर है, उसको आप देख सकते हो, आप उसको टच कर सकते हो, तो वो क्या हो गया, आपके गुड्स हो गए। ओके, आपके पास पेन है तो पेन को आप लोग देख सकते हो, टच कर सकते हो, वो टेंजिबल हो गया, उसको गुड्स बोलेंगे। बुक है, टेबल है, यस नो। फिर बाद में आपके पास टेक्स्ट बुक है, साबुन है, यस नो। ये सब जो चीजें इसको हम लोग गुड्स बोलते हैं because इसको हम लोग देख सकते हैं, टच कर सकते हैं। ओके, सो बिजनेस के अंदर गुड्स को हम लोग एक्सचेंज कर सकते हैं, मतलब हम लोग बिजनेसमैन के पास जाके गुड्स को बाय सेल कर सकते हैं, मतलब हम लोग खरीदते हैं और बिजनेसमैन उसको बेचता है। सर्विसेज मतलब क्या होता है कि जहां पे एक इंसान दूसरे इंसान के लिए काम करता है, बट सर्विसेज कैसी होती है, इंटेंजिबल होती है, दिखती नहीं है। जैसे टीचर आपको पढ़ा रहे हैं तो टीचर आपको क्या कर रहे हैं, आपके लिए एक्ट कर रहे हैं, आपके लिए कुछ एक्टिविटी कर रहे हैं, जैसे वो आपको पढ़ा रहे हैं, यस नो। आप देख नहीं सकते हो पर आपको महसूस हो रहा है, you can feel it. तो सर्विसेज जो होती है वो दिखती नहीं है, but you can feel the services. Doctor के पास जाते हो तो डॉक्टर भी क्या करता है, आपकी बीमारी को ठीक करता है। सो डॉक्टर आपके लिए क्या कर रहा है, परफॉर्म कर रहा है। ओके, उसी तरीके से आप गाड़ी से ट्रैवल करते हो तो ऑटो वाला बोलो, ट्रेन बोलो या बस वगैरह बोलो, ये आपको क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पे ड्रॉप करते हैं, तो वो भी आपको क्या करे, सर्विस दे रहे हैं। आप होटल में जाते हो तो होटल वाले भी क्या करते हैं, आपको सर्विसेज देते हैं, यस नो। तो उस हिसाब से यहाँ पे बिजनेस में क्या होता है, गुड्स और सर्विसेज दोनों का एक्सचेंज किया जाता है। मतलब गुड्स को भी बेचा खरीदा जा सकता है और सर्विसेज को भी बेचा खरीदा जा सकता है। एक सेलर होता है जो बेचता है, एक बायर होता है जो बाय करता है। ओके, और ये कैसे होता है, डेली बेसिस पे होता है, कंटिन्यूअसली होता है। बिजनेस के अंदर बाइंग एंड सेलिंग जो है वन टाइम एक्टिविटी नहीं है, कंटिन्यूअस एक्टिविटी है। और ये सब क्यों करते हैं हम लोग exchange of goods and services? क्योंकि बिजनेसमैन को प्रॉफिट अर्न करना है। ओके, बिजनेसमैन के लिए प्रॉफिट बहुत जरूरी होता है। मैंने यहाँ पे लिखा है कि बिजनेस का बेसिक पर्पज जो है प्रॉफिट कमाना है। ओके, बिजनेस का जो सर्वाइवल होता है, ओके, मतलब बिजनेस जो है वो टिकता है या बिजनेस जो है वो आगे बढ़ता है बिकॉज ऑफ द प्रॉफिट. अगर प्रॉफिट नहीं होगा तो बिजनेस बंद हो जाएगा, यस ना। और दूसरा, बिजनेसमैन को प्रॉफिट की जरूरत होती है ग्रोथ एंड एक्सपेंशन के लिए, अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए उसको प्रॉफिट की जरूरत होती है। सो प्रॉफिट जो है बिजनेस का क्या है, लाइफ ब्लड है। ओके, तो आपको यहाँ पे जब भी आप लोग ये आंसर लिखोगे कि what is business and what are the features of business, तो पहले आपको उसका Meaning लिखना है कि बिजनेस क्या है, कि बिजनेस एक ऑर्गेनाइज इकोनॉमिक एक्टिविटी है जहाँ पे एक्सचेंज किया जाता है, मतलब बाइंग एंड सेलिंग किया जाता है गुड्स एंड सर्विसेज का डेली बेसिस पे। क्यों? टू अर्न द प्रॉफिट. और प्रॉफिट की जरूरत क्यों है? बिकॉज प्रॉफिट बिजनेस का एक बेसिक पर्पज होता है। प्रॉफिट जो होता है वो बिजनेस के सर्वाइवल के लिए और ग्रोथ एक्सपेंशन के लिए बहुत ही जरूरी है, और प्रॉफिट जो होता है बिजनेस का लाइफ ब्लड कंसिडर किया जाता है। ओके, सो यहाँ पे मैंने फोटो के अंदर भी वही रख दिखाया आपको कि यहाँ पे ये सेल कर रहा है, यहाँ पे ये बाय कर रहा है, और इसकी वजह से ये जो बिजनेसमैन है उसको प्रॉफिट हो रहा है करके। अभी हम लोग फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं बिजनेस का। ना फीचर या कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब होता है वैशिष्ट्य या उसकी विशेषता है। ओके, तो यहाँ पे हम लोग बिजनेस के बारे में सब कुछ देखने वाले हैं डिटेल में। सबसे पहले बिजनेस का फीचर या कैरेक्टरिस्टिक्स है कि बिजनेस एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, जो मैंने आपको ऑलरेडी Meaning के अंदर बता दिया है कि बिजनेस जो होता है वो पैसे अर्न करने के लिए बिजनेसमैन करता है या अपना लाइवलीहुड कमाने के लिए। लाइवलीहुड मतलब क्या होता है, रोजी रोटी कमाने के लिए करता है, इसके लिए इसको इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलते हैं। बिजनेस कोई भी लव के लिए, अफेक्शन के लिए, फीलिंग के लिए या किसी के लिए सेंटिमेंट्स, मतलब प्यार है इसके लिए या फिर भावनाएँ हैं इसके लिए हम लोग बिजनेस नहीं करते हैं। किसी को हम लोग फोकट में चीजें नहीं बेचते हैं, यहाँ पे हम लोग पैसा कमाने के लिए चीजें बेचते हैं, इसके लिए बिजनेस को हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलते हैं। जैसे मैंने आपको पहले वीडियो के अंदर बताया था non economic activity, non economic activity हम लोग क्यों करते हैं? Because of the love, because of the affection, because of the feelings, because of the sentiments. तो इस भावना से जो भी एक्टिविटी हम लोग करते हैं उसको हम लोग नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलते हैं। But business is not an non economic activity, business economic activity है, बिकॉज बिजनेस पैसे के लिए किया जाता है। ओके, दूसरा है दो पार्टीज होती है बिजनेस में, क्योंकि बिजनेस में मैंने आप लोगों को जैसे Meaning में बताया कि यहाँ पे एक्सचेंज होता है बिजनेस में। एक्सचेंज मतलब क्या, एक बेचने वाला और एक खरीदने वाला होता है। तो यहाँ पे एक्सचेंज होता है, ये गुड्स बेचता है, ये इसको पैसा देता है, तो एक्सचेंज हो रहा है। और हमेशा एक्सचेंज के लिए दो पार्टीज की जरूरत होती है, जिसमें से एक पार्टी को हम लोग सेलर बोलते हैं जो बेचने वाला है, दूसरे पार्टी को हम लोग बायर बोलते हैं जो खरीदने वाला है। तो सेलर का काम क्या है, गुड्स को वो सेल करता है ताकि उसको प्रॉफिट मिले, और बायर का काम क्या है, वो गुड्स को परचेस करता है because वो अपने नीड को फुलफिल करे। इसको फ्रूट्स की जरूरत थी, ओके, इसके लिए उसने फ्रूट्स खरीदे। इसको प्रॉफिट की जरूरत है, इसके लिए ये फ्रूट क्या कर रहा है, बेच रहा है। सो बिजनेस के अंदर हमेशा दो पार्टीज होती है because business में एक्सचेंज होता है, और एक्सचेंज के लिए दो पार्टीज की जरूरत होती है, और वो पार्टीज के नाम क्या है, सेलर और बायर। तीसरा, बिजनेस किया जाता है प्रॉफिट मोटिव से। ये मैंने Meaning में आपको ऑलरेडी बताया कि बिजनेस का बेसिक पर्पस या बेसिक उद्देश्य जो है वो प्रॉफिट कमाना है। बिजनेस हम लोग करते ही है प्रॉफिट कमाने के लिए, because profit की जरूरत किसके लिए होता है, तो सर्वाइवल के लिए और ग्रोथ एंड एक्सपेंशन के लिए। नाउ सर्वाइवल मतलब क्या कि बिजनेस को हम लोग को क्या करना है, आगे चलाना है। ओके, अगर सपोज प्रॉफिट नहीं होगा तो बिजनेस बंद हो जाएगा, बिजनेस का सर्वाइवल जो है वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। ओके, तो बिजनेस को क्लोज होने से बचाने के लिए या बिजनेस को आगे चलाने के लिए सर्वाइवल के लिए प्रॉफिट की जरूरत होती है। और हमको जब बिजनेस को ग्रो करना है, एक्सपैंड करना है, जैसे अभी मैं मेरा बिजनेस एक छोटे से एरिया में करता हूँ, अभी मेरे को बिजनेस को बड़े एरिया में लेके जाना है, अलग-अलग एरिया में सेटअप करना है। अभी मैं सिर्फ एक ही प्रोडक्ट बेचता हूँ, मुझे बाद में मल्टीपल प्रोडक्ट्स बेचने हैं, तो मैं मेरे बिजनेस को क्या करना चाहता हूँ, ग्रो करना चाहता हूँ। और बिजनेस को ग्रो एंड एक्सपांड करने के लिए प्रॉफिट जरूरी जरूरी होता है। और प्रॉफिट जो होता है वो बिजनेस का लाइफ ब्लड माना जाता है। लाइफ ब्लड मतलब इंसान के बॉडी के अंदर जैसे ब्लड की जरूरत होती है, बिना ब्लड के इंसान जी नहीं सकता है, वैसे प्रॉफिट के बिना बिजनेस भी जी नहीं सकता। इसके लिए प्रॉफिट को क्या बोला गया है, बिजनेस का लाइफ ब्लड बोला गया है। ओके, सो बिजनेस का सबसे इंपॉर्टेंट मोटिव, मोटिव मतलब पर्पज जो है वो क्या है, प्रॉफिट है। आगे फोर्थ uh, फीचर है बिजनेस का production and purchase of goods. Now business के अंदर बिजनेसमैन जो हो या तो गुड्स को प्रोड्यूस कर सकता है या परचेस, या दूसरा वर्ड यहाँ पे यूज किया प्रोक्योर कर सकता है। नाउ प्रोडक्शन का मतलब क्या होता है, कुछ बिजनेसमैन जो होते हैं वो लोग क्या करते हैं, गुड्स को बनाते हैं खुद, मतलब रॉ मटेरियल लाते हैं, उसको प्रोसेसिंग करते हैं और उससे फाइनल गुड्स बनाते हैं, उसको प्रोडक्शन बोलते हैं। ओके, जैसे कॉटन है, रुई है, तो रुई से तुमने क्या किया, कपड़ा बनाया, तो तुमने क्या किया, प्रोडक्शन किया, मतलब रॉ मटेरियल को तुमने फिनिश गुड्स में कन्वर्ट किया। यहाँ पे ये क्या कर रहे हैं, ये लोग गाड़ी बना रहे हैं, तो गाड़ी के अलग-अलग पार्ट्स, इंजन होता है, सीट होते हैं, देन टायर्स होते हैं, ग्लास होता है, ये सबको असेंबल करके ये लोग क्या करते हैं, गाड़ी बनाते हैं। यस ना। तो प्रोडक्शन मतलब क्या होता है, जहाँ पे चीजों को बनाया जाता है, सब रॉ मटेरियल को इकट्ठा करके उससे एक प्रोडक्ट बनाया जाता है। तो बिजनेस के अंदर या तो आप प्रोडक्शन कर सकते हो और चीजों को बना सकते हो, या दूसरा चीज बिजनेस के अंदर क्या हो सकता है कि आप दूसरों के पास से चीजों को परचेस या प्रोक्योर कर सकते हो। जैसे अमेज़न आपको सबको पता है, अमेज़न वाले बोलो या फ्लिपकार्ट वाले बोलो, ये लोग खुद गुड्स को बनाते नहीं है, ये लोग दूसरे कंपनी के पास से गुड्स को लेते हैं और कस्टमर को बेचते हैं। तो ये लोग का काम सिर्फ क्या है कि जिन्होंने गुड्स बनाए हैं उनके गुड्स को मार्केट में बेचना। तो ये लोग भी बिजनेस ही कर रहे हैं, ये लोग भी बिजनेस ही कर रहे हैं, पर दोनों में फर्क क्या है कि ये लोग प्रोडक्ट को खुद बना रहे हैं और बेच रहे हैं, और यहाँ पे ये लोग क्या कर रहे हैं, गुड्स को किसी से परचेस कर रहे हैं या प्रोक्योर कर रहे हैं और कस्टमर को बेच रहे हैं। ओके, और ये क्यों कर रहे हैं? ताकि उनको प्रॉफिट मिले। यहाँ पे दोनों भी क्या कर रहे हैं, प्रॉफिट कमा रहे हैं। हाँ, तो बिजनेस के अंदर या तो गुड्स को बिजनेसमैन बना के बेच सकता है या किसी के पास से परचेस करके या प्रोक्योर करके उसको बेच सकता है। दूसरा, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि बिजनेसमैन के अंदर प्रोडक्शन जरूरी है, वैसे ही बिजनेस के अंदर सेलिंग भी जरूरी है। सेलिंग मतलब जो भी चीजें आप प्रोड्यूस कर रहे हो या जो भी चीजें आप परचेस कर रहे हो, जो मैंने फोर्थ पॉइंट में आपको बताया, वो प्रोडक्शन और परचेस क्यों कर रहे हैं? सेल करने के लिए। जैसे आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पे ये सेलर है, इसके पास वाटर बॉटल है, ये वाटर बॉटल क्या कर रहा है, इसको बेच रहा है और ये इसको वाटर बॉटल के लिए पैसा दे रहा है। तो इसने क्या किया, पैसे के लिए वाटर बॉटल बेचा, तो सेलिंग हुआ यहाँ पे, इसको हम लोग बिजनेस बोलेंगे। यहाँ पे देखो, ये लड़की ने वाटर बॉटल खरीदा और खुद ही उसमें से उसने क्या किया, कंजम्पशन किया, मतलब वो वाटर बॉटल जो है उसने उसका खुद का ही क्या किया, थर्स्ट को सेटिस्फाई किया। तो इसको हम लोग बिजनेस नहीं बोलेंगे, बिकॉज यहाँ पे वो क्या कर रही है, खुद के लिए वो प्रोडक्ट को यूज कर रही है। तो बिजनेस के अंदर जो भी आप लोग प्रोड्यूस कर रहे हो, जो मैंने यहाँ पे बोला, या जो भी आप परचेस कर रहे हो, उसको आपको क्या करना है, सेल ही करना है, तो ही उसको हम लोग बिजनेस बोलेंगे। सेल करके आपको प्रॉफिट होना चाहिए। अगर कोई भी चीज आप पर्सनल कंजम्पशन के लिए यूज करते हो, अक्वायर करना मतलब क्या, परचेस करना या यूज करना, तो उसको हम लोग बिजनेस बोलेंगे नहीं। तो ये बिजनेस एक्टिविटी है, बिकॉज यहाँ पे मैं बेच रहा हूँ चीज को, यहाँ पे मैं सेल्फ कंजम्पशन कर रहा हूँ, इसके लिए इसको मैं बिजनेस एक्टिविटी नहीं कहूंगा। नेक्स्ट वाला है continuity in dealing. Now dealing का मतलब होता है बाइंग एंड सेलिंग। बिजनेस के अंदर रेगुलरिटी या कंटिन्यूटी होना जरूरी है। Now regularity और कंटिन्यूटी किस चीज की, बाइंग एंड सेलिंग की। मतलब एक बेचने वाला होना चाहिए, मतलब बाइंग और सेलिंग जो होता है वो रेगुलर बेसिस पे होना चाहिए। ओके, ऐसा नहीं है कि तुमने one time buying and selling किया है तो उसको हम लोग बिजनेस नहीं बोलेंगे। जैसे कि मैंने आज कहीं से चीज को खरीदा या मैंने चीज को बनाया और उसको बेचा और कल से मैंने वो बंद कर दिया, उसको बिजनेस नहीं बोलेंगे। बिजनेस में क्या होना चाहिए, कंटिन्यूटी होनी चाहिए, रेगुलरिटी होनी चाहिए। किसके बीच में, बाइंग और सेलिंग के बीच में। हाँ, तो रेगुलर बेसिस पे डीलिंग होना जरूरी है, रेगुलर बेसिस पे बाइंग एंड सेलिंग होना जरूरी है। मतलब आज भी आप वो एक्टिविटी कर रहे हो, कल भी करोगे, परसों भी करोगे और हमेशा करते रहोगे, तो उसको बिजनेस बोला जाएगा।
अनसर्टन रिटर्न्स, now returns का मतलब होता है प्रॉफिट। ओके, now business के अंदर अंदर जो प्रॉफिट होता है वो कैसा होता है, अनप्रेडिक्टेबल होता है। नेवर प्रेडिक्टेबल मतलब क्या, जिसका हम लोग अंदाजा नहीं लगा सकते हैं, जिसकी हम लोग कोई भी गारंटी नहीं दे सकते हैं। मतलब कितना प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट होगा या नहीं होगा, इसका कोई भी प्रेडिक्शन नहीं हो सकता है, इसकी कोई भी गारंटी नहीं दे सकता है। ओके, कभी कभी हमको बहुत ज्यादा प्रॉफिट हो सकता है, ह्यूज प्रॉफिट। कभी कभी हम लोग लॉस में से सफर कर सकते हैं, मतलब हमको लॉस में से जाना पड़ सकता है। सो बिजनेस में जो रिटर्न्स होते हैं वो अनसर्टन होते हैं। बिजनेसमैन को पता नहीं होता है कि उसको प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, प्रॉफिट ज्यादा होगा या कम होगा। ओके, एनीथिंग कैन हैपन। इसके लिए मैंने बोला कि business has uncertain returns. Next, element of risk. Business में बहुत सारे रिस्क होते हैं, business is full of risk. इसके लिए हम लोग देखते हैं कुछ लोग बिजनेस नहीं करते बिकॉज उनको रिस्क से डर रखता है। अभी क्या क्या रिस्क हो सकता है बिजनेस के अंदर, तो shift in demand. Shift in demand का मतलब क्या है कि पहले लोगों को मेरा प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगता था, अभी नया फैशन आ गया तो लोगों को वो नई चीज अच्छी लगने लग गई, मेरी चीज अच्छी नहीं लगती है। जैसे कि सपोज मैं फुटवेयर बेचता था, ओके, शूज वगैरह बेचता था, तो पहले मेरे शूज लोगों को अच्छे लगते थे, अभी फैशन चेंज हो गया, लोगों को मेरे शूज अभी अच्छे लगते नहीं है, तो लोगों की मेरे प्रोडक्ट के लिए डिमांड चेंज हो गई, जो मेरे लिए रिस्की हो सकता है। ओके, दूसरा नेचुरल कैलामिटी, जैसे कि कहीं फ्लड आ गया, कहीं पे ये अर्थक्वेक वगैरह आ गया, ओके, उसकी वजह से भी क्या हो सकता है, बिजनेस में रिस्क हो सकता है, बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। फॉल इन प्राइस, पहले आपको आपके प्रोडक्ट के लिए अच्छी प्राइस मिलती थी, अभी बहुत ही कम प्राइस मिलती है। जैसे मोबाइल फोन का एग्जांपल ले लो, जैसे ना पहले मोबाइल फोन में कंपटीशन बहुत कम थी, बेचने वाले बहुत कम थे, इसके लिए वो लोग ज़्यादा प्राइस चार्ज कर सकते थे। अभी बहुत कंपटीशन हो गई है, तो प्राइस बढ़ाएंगे तो कस्टमर फिर क्या करते हैं, प्रोडक्ट को परचेस नहीं करते, तो उनको प्राइस क्या करना पड़ता है, कम रखना पड़ता है। तो बिजनेस में प्राइस कम होने के चांसेस हो सकते हैं, रिस्क हो सकता है। स्ट्राइक और लॉकआउट, स्ट्राइक और लॉकआउट का मतलब क्या है, वर्कर्स स्ट्राइक पे चले गए या पूरा प्रोडक्शन तुम्हारा क्या हो गया, बंद हो गया है। ओके, वर्कर्स को कभी दिवाली का बोनस की वजह से स्ट्राइक पे चले जाते हैं, या कभी उनको वर्किंग फैसिलिटी अच्छी नहीं है करके वो लोग स्ट्राइक पे चले जाते हैं या लॉकआउट वगैरह करते हैं। तो बंद होने की वजह से या स्ट्राइक होने की वजह से क्या होता है कि तुमको बिजनेस में लॉस होने का या रिस्क होने का चांसेस हो सकता है। Loss by fire, loss by fire मतलब क्या कि आग लगने की वजह से आपके यहाँ के जो गुड्स है या रॉ मटेरियल है वो सब क्या हो गया, जल गए, उसकी वजह से आपको नुकसान हो सकता है। हाँ, बिजनेस में जो रिस्क, मैंने जैसे बोला कि बिजनेस में बहुत सारी रिस्क होती है, बट रिस्क को आप मिनिमाइज कर सकते हो। कैसे मिनिमाइज करोगे? बिजनेसमैन को इंश्योरेंस पॉलिसी लेना बहुत जरूरी है। इंश्योरेंस पॉलिसी से वो क्या कर सकता है कि जो भी रिस्क होगा उस वो रिस्क को इंश्योरेंस कंपनी कॉम्पेंसेट करती है। कॉम्पेंसेट करती है मतलब भरपाई देती है आपको। ओके, तो हर एक बिजनेसमैन के पास इंश्योरेंस पॉलिसी होनी चाहिए ताकि वो रिस्क को क्या कर पाए, मिनिमाइज कर पाए। सो आपको ये एक चीज याद रखना है कि इंश्योरेंस जो होता है बिजनेस के रिस्क को मिनिमाइज करता है करके।
कस्टमर सेटिस्फेक्शन ये बहुत ही जरूरी है बिजनेस में, बिजनेस के अंदर। कस्टमर, आप जो भी कस्टमर को प्रोडक्ट बेचते हो उससे सेटिस्फाई होना जरूरी है। मतलब आपको कस्टमर के एक्सपेक्टेशन के हिसाब से या कस्टमर को जैसा चाहिए वैसा प्रोडक्ट देना चाहिए जिससे कस्टमर की वांट सेटिस्फाई होनी चाहिए। वांट मतलब क्या? कस्टमर की इच्छा। जैसे कि कस्टमर वाटर बॉटल क्यों खरीदता है? बिकॉज वो थर्स्टी है, उसके थर्स्ट को वो सेटिस्फाई करना चाहता है। कस्टमर बुक क्यों परचेस करता है? बिकॉज उसको रीडिंग करना है, तो उसका वो रीडिंग का वांट सेटिस्फाई होना चाहिए। तो कस्टमर जिस चीज के लिए प्रोडक्ट को परचेस कर रहा है या गुड्स को परचेस कर रहा है, उस चीज से उसकी जो नीड है वो सेटिस्फाई होनी चाहिए, उसकी वांट सेटिस्फाई होनी चाहिए, कस्टमर हैप्पी होना चाहिए, वो बिजनेस का एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। पहले कैसे हुआ करता था कि बिजनेस का ऑब्जेक्टिव सिर्फ प्रॉफिट कमाना होता था, पर अभी ऐसा नहीं चल सकता बिकॉज अभी कंपटीशन बहुत बढ़ गई है। हर एक जन चाहता है कि मैं कस्टमर को अच्छा क्वालिटी का गुड्स देके सेटिस्फाई करूं ताकि कस्टमर मेरे प्रोडक्ट को बार-बार परचेस करे। ओके, तो कस्टमर को आप लोग जो भी ऑफर करते हो बिजनेस में उससे कस्टमर सेटिस्फाई होनी चाहिए, उनके वांट फुलफिल हो जानी चाहिए। और लास्ट वाला, बिजनेस हमेशा लीगल या लॉफुल होना चाहिए। मतलब आप किसी चीज को बना के बेच रहे हो, ओके, आप लोग किसी को सर्विस दे रहे हो, किसी का कुछ काम करके दे रहे हो, तो उसको हम लोग लीगल और लॉफुल बिजनेस बोलेंगे और वो एक्सेप्टेबल भी है in the eyes of law. In the eyes of law मतलब क्या? कानून के नजरों में। पर आप अगर स्मगलिंग करते हो, आप खून खराबा करते हो या दूसरी कोई भी अनएक्सेप्टेबल चीज अगर आप करते हो तो उसको बिजनेस नहीं कहा जाएगा। ओके, उसके लिए फिर क्या होता है, वो in the eyes of law जो होता है उसको क्राइम वगैरह कंसिडर किया जाता है और उसके लिए फिर पनिशमेंट मिलता है। तो बिजनेस हमेशा लीगल और लॉफुल होना चाहिए, किसी को एक्सप्लॉइट करने के लिए या किसी को हर्ट करने वाला बिजनेस नहीं होना चाहिए। सो ये सारे बिजनेस के फीचर्स थे। ये मेरे यूआरएल से जहां से मैंने इमेजेस लिए हैं। Thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.